कि हलो चात्रों बहुत-बहुत स्वागत था पीब्यार स्टडी में बच्चों आज आपका एक नया अध्याय सुरू हो रहा है अध्याय नमबर 13 दिखे टोयल अच्छे से खतम हो गया तो इसमें आप लोग इंट्रोडक्शन पार देखेंगे सबसे बेसिक चीजें तो मैं आ आयत से बनता है और इंगलिस में इसको क्यूब आइड बोलते हैं ठीक है क्यूब आइड बोलते हैं इस पेलिंग आप देख लिएगा सभी है कि अगर जो कोई ऐसे आकरती होती है जिसकी लंबाई और आइसरेशन दिखती है नहीं लंबाय ज्यादा चोडाना चंड उप्र. तो उसे आयत बोलते हैं आयत बोलते हैं सब्सक्राइब स्ट्राइब ooh इससे वाइब है यहही से देखो कैसे सुनो एक रेक्टेंगल से क्यूबाइट कैसे बन समझो बता रहा हूं एक ही जोर मैं बताऊंगा इस कलास में यह घनाव का सुत्र होता है इसको डीटियल में बताऊंगा आता कैसे हैं यह इंट्रोडक्शन पार्ट है अगर आपने इसको देख लिया तो आप क्यूब आइड और क्यूब का जो कंसेप्ट है यानि घन और घना आग आपके लिए काफी होगा कोईशन करने जरूरत नहीं होगी ठीक है चलिए इसको मिटाता हूं आप समझ गया हो ना कि देखो बनाते कैसे सबसे पहले इसको ड्रा करना सीख लीजिए क्योंकि मैंने एक दो बार ट्राई किया अगर काफी दिन आप नहीं ड्रा करोगे त और इधर आपको हलका ही बढ़ादा है बाहर जादा नहीं ऐसे ही ठीक है सीदा फिधा और इसको यहां मिलाना है मतलब यह वरकार से इसको यह ने लिए न्हों मिला देना यह से बन गया तक मर्ण बन जो फुन दो हुथ जैसे आपने आयद बनाया था ठीक है कि टी का मतलब होता है प्यारे बच्चों यह जैसे ये आप देखर रहो ना यह चीज ये डिब जैसे आकार इसमें क्या क्या है इसमें देखो ये लंबाई है ओर यह क्या चोड़ाई है ठीक है मैश्काई भी है यह उपर को जो है प्रकॉए बात कहें यानि ब्रॉट ओके तिक दिख रहा है न यह आपकी हाइट है यह तो हाइट या गहराई वान लो कुछ भी यह यह तो इसमें लेंद्थ है और है यह लंबाई चोड़ाई और उचाही है तो वैसे इसमें आप सीधा-फीदा देख सकते हो यह आपका लंबाई लेंथ है और य अगर आपको यह चीज समझ में आ गया तो अब आप यह सीख जाओगे यह फर्मूला आता कैसे मैं इसलिए डिब्बा लाया हूं इसको आज मैं सहीद करूंगा डिब्ब्यों को फाड़ करके ट्रीमर का डिब्बा है मैं कोई परचार नहीं करूंगा इसमें से मैंने स्टी इसमें आप क्यूबाइड का एक्जांपल ज्यादा अच्छे समझ सकते हो लेकिन मैं इसको फाड़ूंगा नहीं क्योंकि यह डिब्बे में इंक रखी जाती है तो मैं इसको फाड़ कि आपको दिखाऊंगा सिखाऊंगा दूसरे वाले को ठीक है इसको आप ऐसे मानलो इस कि आयत का छेत्रपल होता क्या है वह तो अगर रेक्टेंगल को हटा दिया जाए पिर एरिया की बात करें कि मतलब छेत्रपल चींग पाबुदी कोई अगल है कोई है कोई भी स्कॉएर है कुछ भी आकरति है – इसके द्वारा गी जितना यह एरिया इसमें घेरा गया है यही क्या होता है इसके द्वारा घेरे गई संपूर्ल छहेतर को क्या बोलते हैं यह मिलेants बिदो आयत क быстр प servers होता है बाब भी सी ब्रॉट जैने चोणाई अगर आपको यह चीज पता हैं तो आप इसमें अगर देखो तो इसमें कई आयत आपको मिल रहे हैं कैसे मिल रहे हैं वो मैं दिखा रहा हूं जानजे तम तुनों है देखो भाई इसको मिटाओ बच्चों जैसे अभी आपने आयत देखा ना वैसे ही टिव्ब्य में चे आयत है कितने हैं इसमें चेरेक चेंगल है बाबू सम्झोड़ कैसे हैं देखो एक तो हो गया ये विरेक्टेंगल है अगर आप शर्फ इसका यही मुद्व है कोबाकी सब छोड़ दो इसके यस्ट पीछे भी एक आयत है यह भी एक आयत है लिए भी एक आयत है दो चेहरा हो गया ना इसके करत देखो उपर का वस और इसके भी नीचे एक आयत है यह चार हो गया ना एक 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 और इधर भी एक रेक्टेंगल है अगर आप ध्यान दो कैसे ऐसे कर लो इधर लंबाई देखो ज्यादा है चौणाई कम है कैसे है मैं आपको डिटेल में दिखाता हूं इस वाले डिपे में देखो समझो दोनों वैसे लगबाग बना है मैं आपको पांच रेक्टेंगल सवरी छे दिखाता हूं और छे आयत का छे त्रफल लेकिन एक ची ध्यान रहे इसमें सिर्फ आयत ही आयत मतलब नहीं आप समझोगे इसे तोड़ा अलग समझना पड़ेगा क्योंकि इसमें हर जगा लंबाई चौड़ाई नहीं है इसमें क इसको फाड डालेंगे समझने के लिए आपको कि इसको खोलेंगे तो आपको समझ में आएगा देखो तब यह को अक्यात बहुत इमानुदारी इस देखना हूं इसको इसको मैं फाड़ रहा हूं बैशना फिर से बनाना पढ़ेगा बच्छों को बताना है एक मिनेट रुक तो के यह अपने आप खुल गया ठीक है ओके आप समझो इसमें हमें छे फेस आपको दिखाने थे कितने भाई छे दिखाने थे याद रखना कहीं ऐसा नहों कि सब गड़बर हो जाए गड़बर जाला हो जाए फटा फटा हो गया ना लेकिन भी बन जाएगा देखो भागना थे पर देखो आपका यह इक फेस यह था बोलो अप सब कुछ चोरदो अब फिर पितना देखो नहीं तो पहले इसका च्छेतरफल निकालो 1 मिनटे उट को बता देता हूँ इसका निकाल लिखो लिखो पट से देखो बच्चों मैंने पहले आयत का यहां पर समझे लो 5-6 आयत का छेतरफल जूड़ेगा ध्यान से देखो गनाव का प्रिष्टिय छेतरफल निकालने के लिए 6 आयत जोड़े जाएंगे ठीक है तो पहले आयत का छेतरफल और प्लस अब क्या करोगे दूसरे आयत का छेतर सबस्क्राइब फिर तीसरे चौथे ऐसे समझो तो मैंने एक का बता दिया अब इसमें डिब्बे में ध्यान से देखो अगर मैं इसे फिर से बनाने की कोशिज करूं तो यह कैसे बनेगा देखो यह बन जा रहा है तो बोलो डिबा बन गया ना बन गया ना तो मैंने इस वा और भाग था इसमें यहुआ यह वाला था ना अब इसका भ़िया आप छेतरफल निकालो गया आयत वाला इसको भी क्रास कर दिया जितना जितना कर रहा हूं कराश करों ठीक है प्लसट दूसरे पर यह फिर ऐसे लिखोगे आयत सिकंड का चेतरफल और फिसकेंन का चेतरफल यहां पे ध्यान देना यह दोनों आयत में लंबाई है और चौड़ाई है ठीक है ऐसे रखो घ्रक्क देख लो इसमें लंबाई और चौड़ाई है उचाई नहीं है कहीं ठीक है समझो तो इसके लिए क्या हो जाएगा बाबु याल इंटू बी याद रखना और प्लस इसके लिए भी लिन टू भी यह तो हो गया अभी छे टोटल करना ना प्लस इसी में और जोड़ो नीचे अगर यहां जगा नहीं यहां प्लफ लगाके लिखो आयत तीन का छेत्रफल ठीक है फिर आयत चार का छेत्रफल फिर आयत पांच का छेत्रफल ऐसे सब करोगे और हमारे में जगा कम है आ आप गों करता यह मिटाव जहां के विटाई ने इसको कर दिया है अब तो यह इतना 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 फार्ट मेंने आपको दिखायाय था न यानि पुल मिलाके छे भाग है यह थोड़ा ज्यादा बिखर गया है अजीब टाइब का था बाकि इसके हिस्से आपको समझ में आ जाएंगे अब युमें क्लियर कर दूँगा ठीक है बाबू समझ रहे हो ना तो आप यह वाला भाग आप करोगे इसमें अगर आप देखो त क्या समझ रहे हो नीचे में तो यह और रखते हैं तो है यह पार आपका का आपका लंबाई और यह busy क्वाज़ा आsty लेकिन एक जैसे रखोगे तभी समझने आएगा तो आपको बताना चाहता हूं इस वाले डिब्बे से अगर आप ध्यान से समझोगे तो आप पक्का समझ जाओगे इसमें क्या भईया यह ऐसे दिब्बा रखा जाता था आपने देखा था कम गहरा था ना ऐसे तो था नहीं ऐसे ही तो आपकी लंबाई और उचाई है तो बिटा आपका तीसरे वाले में क्या हो जाएगा प्लस यह इंटू यह मतलब हाइट तो मैंने इसको बता दिया इसको मैं क्रास कर देता हूं ठीक है जिसे दुबारा ना आये आप चलिए डिब्बे को फिर से बनाइए कितर कि कि इदर बचा है इसमें डेना यह हो गया इदर अभी नहीं हुआ है इधर देखोओ गया क्रास हो गया है इधर भी वह सब्सक्राइब नहीं हुआ यह इन जाए ह Greeley लंभा है ऊके अजब हो गया इसको बैस कर दो अगर कि टिब्य इसको इसको दो आप सिर्फ समझ लो कैसे देखो भाई सिंपल सी बात है मैं समझाना बहुत चाहता हूं आपको कि इसमें छे पेस हैं भाग है इसके छे रहे हैं न एक यह उपर वाला है जो आपको अगर डिब्बामा ऐसे कहीं रखेंगी जमीन पर तो यह है जिसमें उपर वाले में लंबाई इस इस पीछे भी ऊगा तो डो दो बार अब और बढ़ी कया है चला लो ěच जाए है यानि भी है तो दो बार प्लस बी इंटु एच eh यह वह गया एंटू यह रहेगा ना कि प्लस में रहेगा साथ अब इनको जोड़ दीजिया वही सुत्र जाएगा जो भी आया था सिंपल है टाइम लग जाएगा प्लस ये भी आपका यल भी आजाएगा तब मैं इसमाल लिखाओं आप भी इसमाली लिखिएगा मिल ला जाएगा इसमाली लिखिया जाता है प्लस ल एच और प्लस ये भी लच और प्लस ये बी इच और प्लस ये बी क्यों जाएगा बी एच ओके अब देखो पिटा इनको जोड़ोगे आप अल बी और यल भी यह जाएगा आपका 2LB प्लस LH और LH यह 2LH भी जोड़ोगे 2BH सभी में 2 है ना आप इसमें 2 कॉमन ले सकते हो तो बेटा यह बन जाएगा LB प्लस LH फाइनल में अभी यही सूत्र मैंने आपको लिखवाया था कि घनाब का छेतरफाल इक्वल 2LB प्लस 2BH प्लस 2HL यह LH समझे गए ना याद आया समभी को यह था इंट्रोड़क्शन पार्ट आप कह सकते हो कि वाट इदा एरिया आफ क्या क्यों बाइड ना घनाब का प्रिष्टिये छेतरफाल यह फार्मूला यहीं पूरा इंट्रोड़क्शन है आपका एक्सरसाइज के कुश्चन भी करवाएंगे लेकिन दूसरे कपड़े पहन करके क्योंकि यह जो मैं पहना अभी नहीं लग रहा है अभी मज़ा नहीं आ रही अच्छा भी नहीं दिख रहा में इसलिए मैं चेंज करूंगा तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि यह के कलास में गुरुजी कैसे इसमें आ गए थोड़ा देर के वीडियो भी रुकेगा तस सिकेंट पांच सिकेंट इस नदर में मैं जट से आ जाओंगा तुरंट ठीक है कोई डाउट है तो बताओ नहीं न जो बच्छे कमेंट के लिए परिसान है मैं सबका कमेंट देख रहा हूं परिसान न रहें आज यह फर्मूला आप दुबारा एक बार सिद्ध कर लेना नहीं समझ में आएगा ठीक है यह फर्मूला आपको आना चाहिए याद नहीं करना है रटना नहीं है तरीका आजाए बस आप याद रखोगे ठीक है समझ लो इसे फिर यह कुश्चन करवाएं जाना नहीं करें थैंक्यू